अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है generating functions. इंट्रो इसका देख लीजिएगा, ये सीक्वेंसेस की रिप्रेजेंटेशन के लिए यूज़ होता है। डेफिनेशन देख लें इसकी। The generating function for the sequence a naught a one up to so on a k up to so on. आपके पास एक इन्फिनिट सीक्वेंस है जिसकी टर्म्स हैं a naught a one up to so on a k of real numbers is the infinite series. ये आपके पास इन्फिनिट सीरीज़ है, रियल नंबर्स उसकी टर्म्स हैं, तो उसका जो generating function है वो रिप्रेजेंट है इस तरह g of x equals to a naught plus a one x plus up to so on plus a k x plus up to so on equals to, क्योंकि इन्फिनिट टर्म्स ऑफ सीक्वेंस है तो ये इन्फिनिटी तक जाएगा। तो इसको समेशन फॉर्म में हम इस सीरीज़ को किस तरह लिख सकते हैं, summation goes summation k equals to zero from k equals to zero to infinity a k x power k. तो ये आपके पास है रिप्रेजेंटेशन ऑफ generating function. आपके पास कोई भी इन्फिनिट या फाइनाइट सीक्वेंस है, इसको हम फाइनाइट के लिए भी यूज़ कर सकते हैं by assuming next terms equals to zero. तो फाइनाइट हो या इनफाइनाइट हो, बोथ के लिए हम generating function बना सकते हैं। इसको हम ऑर्डिनरी generating function भी कहते हैं, जैसे स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ कोई स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है तो हम उसको कहते हैं। तो ये आपके पास ऑर्डिनरी generating function है। यहाँ पे एग्जांपल दी हुई है the generating function for the sequence a k. आपके पास कोई भी सीक्वेंस, किसी भी सीक्वेंस की केथ फॉर्म गिवन है with k a k equals to three. आप इसकी जनरल फॉर्म में या ऑर्डिनरी फॉर्म में पुट करें a k equals to three. ये सिंपल है यहाँ पे आपको समझाने के लिए कि कैसे होती है। आपके पास nth term of sequence given है, कोई भी सीक्वेंस के nth term given है तो उसका generating function या सीरीज़ कैसे बना सकते हैं। यहाँ पे सिंपली ए के की वैल्यू पुट करें थ्री, यहाँ पे ए के की जो के टर्म ऑफ सीक्वेंस है वो थ्री थी, यहाँ पे पुट की हमने, तो ये आपके पास generating function of the sequence आ गया। फिर इसी तरह आपके पास एक और सीक्वेंस था a k equals to k plus one, इसकी के टर्म है, तो सिंपली आप यहाँ पे ए के की जगह ये पुट कर लें, ये आपके पास इस सीक्वेंस का generating function बन जाएगा। इसी तरह आप a k equals to two power k given है, ये भी एक सीक्वेंस की के टर्म है, यहाँ पे पुट करें ए के की जगह तो आपके पास एक सीक्वेंस, इस सीक्वेंस का generating function बन जाएगा। अब हम वो क्वेश्चन करते हैं जब आपके पास सीक्वेंस गिवन है, के टर्म नहीं गिवन। ये यहाँ पे तो सिंपल था, आपके पास के टर्म गिवन है तो सिंपली आपने उस इक्वेशन में पुट की, सीरीज़ में पुट की तो आपके पास आ गया। एग्जांपल है what is the generating function for the sequence one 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 one. आपके पास सिक्स टर्म्स गिवन है सीक्वेंस की, सारी की सारी टर्म्स वन है, आपने इसका generating function बनाना है। तो यहाँ पे मैंने एक क्वेश्चन सॉल्व किया हुआ है इसको।
What is the generating function for the sequence one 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 finite sequence है आपके पास जिसकी सिक्स टर्म्स हैं तो हमने standard form of generating function जो है उसमें इस सीक्वेंस की टर्म्स पुट करनी है। ये आपके पास टर्म्स स्टार्ट हैं a naught a one a two a three a four a five a five तक आपके पास टर्म्स हैं। ये जो standard form of generating function है यहाँ पे पुट कर लें। क्योंकि फाइनाइट सीक्वेंस है तो ये फाइनाइट टर्म्स तक जाएगा। तो a naught a one a two up to so on a five तक यहाँ पे गया है। यहाँ पे मैंने वैल्यूज़ पुट कर ली हैं। ये आपके पास एक सीरीज़ बन गई है। सारी की सारी वैल्यूज़ ए नॉट सारी वन ही है। तो यहाँ पे ये simple one plus x plus x square plus x cube plus x four plus x five तक गई है। तो अब यहाँ पे हम एक थ्योरम यूज़ करेंगे। आपके पास बुक में ही है, पेज नंबर वन एटी फाइव पे एक थ्योरम है कि अगर आपके पास if a and r are real numbers with r is not equal to zero, आपके पास ये जो आर कॉमन रेशियो होती है, एक्चुअली आप देखें तो ये आपके पास ज्योमेट्रिक सीरीज़ बन रही है। ज्योमेट्रिक सीरीज़ क्या होती है, जिसमें आपके पास कॉमन रेशियो सेम हो, नेक्स्ट टर्म को पिछली टर्म से डिवाइड करें तो आपके पास वो जो रेशियो आती है वो सेम होती है। इज़ द फर्स्ट टर्म, तो उसका सम क्या होता है हमारे पास, अगर r is not equal to one है, ये जो कॉमन रेशियो है यहाँ पे अगर नॉट इक्वल टू वन, यहाँ पे हमें नहीं पता कॉमन रेशियो क्या है, एक्स है, यहाँ पे हम एक्स से डिनोट कर रहे हैं, हम ये वाला यूज़ करेंगे a into r power n plus one minus a over r minus one. तो बाय यूजिंग this ए की वैल्यू यहाँ पे आपके पास क्या है, वन है, एक्स आप फाइंड कर सकते हैं, आर आप फाइंड कर सकते हैं, next term divided by previous term x square over x, आपके पास एक्स आ गया है, x is not equal to one है, तो एन आपके पास फाइव है, ये जो आपके पास लास्ट पावर होती है हाईएस्ट पावर, इसको रिप्रेजेंट किया गया है, एन इक्वल्स टू फाइव है। अब इससे हमें पुट कर लें, ये जो आपके पास सीरीज़ थी one plus x plus x square plus up to so on x five, ये आपके पास अब इक्वल हो जाएगा दिस फॉर्म के। अब यहाँ पे वैल्यूज़ पुट कर लें, ए की वैल्यू पुट की, एक्स आर की वैल्यू पुट की विच इज़ एक्स, एन आपके पास फाइव है, फाइव प्लस वन हो गया, माइनस ए की वैल्यू वन है, डिवाइडेड बाय are की वैल्यू एक्स है, एक्स माइनस वन। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे ये x power six minus one over x minus one, ये आपके पास गिवन फाइनाइट सीक्वेंस का जनरेटिंग फंक्शन आ गया है। तो ये डिफरेंशियल इक्वेशन का एक टॉपिक है कि आप पावर सीरीज़ कैसे बनाते हैं। होप सो कि आपने किया होगा डिफरेंशियल इक्वेशंस, आप कर चुके हो, ये वाला कोर्स पढ़ चुके हो, तो पावर सीरीज़ आपको बनाती बनाने आती हैं तो ये काम इजी हो जाएगा। तो फ़िलहाल यहाँ पे तो हमने थ्योरम यूज़ करके किया है, वैसे आपको पावर सीरीज़ बनानी आनी चाहिए। इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है डिफरेंशियल इक्वेशन का पावर सीरीज़ बनाना। ये आपके पास गिवन सीक्वेंस फाइनाइट सीक्वेंस का जनरेटिव फंक्शन आ गया है। यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होएगा, जैसे हम हमारे पास फंक्शंस होते हैं जहाँ पे हम वेरिएबल की वैल्यू वन पुट करते हैं, यहाँ पे वो एक्स इंडिपेंडेंट वेरिएबल के तौर पे यूज़ नहीं हुआ हुआ है। यहाँ पे एक नोट मैंने लिखा हुआ because the power of x are only place holders for the terms of the sequence. ये जो पावर्स ऑफ एक्स हैं ये सिर्फ और सिर्फ प्लेस होल्डर्स हैं जो कि रिप्रेजेंट कर रहा है कि अगर एक्स पावर फोर है तो मतलब यहाँ पे fourth term of the sequence आएगी, मतलब ए फोर आएगी, वो जो fifth term of the sequence है वो यहाँ पे है। तो इसका हरगिज़ मतलब नहीं है कि हम Generating Function ये कोई इंडिपेंडेंट वेरिएबल के तौर पे एक्स यूज़ हो रहा है। यहाँ पे हम जी ऑफ वन फाइंड करेंगे तो यहाँ पे तो आपके पास इन्फिनिटी आ जाएगा। तो ये टोटली डिफरेंट है, यहाँ पे एक्स जस्ट प्लेस होल्डर के तौर पे यूज़ हो रहा है, एज इंडिपेंडेंट वेरिएबल नहीं यूज़ हो रहा। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर जी ऑफ वन आप सोचेंगे एक्स की वैल्यू वन पुट करेंगे जी ऑफ वन तो आपके पास इन्फिनिटी आ जाएगा, तो ये इस तरह यूज़ नहीं होगा। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, आपके पास कोई भी फाइनाइट सीक्वेंस हो उसका Generating Function बनाना आ, आ, आ सकता है सिंपल ये यूज़ करके। अगर आपके पास के टर्म ऑफ the sequence है तो उसको डायरेक्ट जनरल फॉर्म में पुट करके रिप्रेजेंट कर दें। तो एक्सरसाइज नंबर 8.4 के क्वेश्चन नंबर 1 एंड 2 आपने करने हैं, पेज नंबर 570 पे हैं। तो इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर लीजिएगा, अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो मुझसे पूछ लीजिएगा। नेक्स्ट इंशाल्लाह हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।